मैं Rose Oraon, assistant professor, department of history, Ramgarh college, Ramgarh, Vinoba Bhave university से इतिहास विषय के अंतर्गत Firoz Shah Tughlaq के सुधार कार्यों के बारे में जानकारी दे रही हूँ। Firoz Shah Tughlaq का जन्म 1309 ईस्वी में हुआ था। फिरोज गियासुद्दीन तुगलक के छोटे भाई रजब का पुत्र था। यद्यपि उसकी शिक्षा का समुचित प्रबंध किया गया था, परंतु वह मोहम्मद तुगलक की भांति उच्च ज्ञान प्राप्त नहीं कर सका था। फिरोज ने किसी सैनिक अभियान या युद्ध में भाग नहीं लिया था, परंतु मोहम्मद तुगलक के प्रति अपनी स्वामी भक्ति और आज्ञाकारिता से उसका विशेष स्नेह प्राप्त कर लिया था। मोहम्मद तुगलक ने उसे प्रशासन के उच्च पदों पर नियुक्त किया और उसे प्रशासन का प्रशिक्षण दिया। अपनी धार्मिक प्रवृत्ति तथा विनयशीलता के कारण वह उलेमाओं में विशेष लोकप्रिय था। 28 मार्च 1351 को मोहम्मद बिन तुगलक की सिंध में थट्टा नामक स्थान पर मृत्यु हो गई। सुल्तान की मृत्यु के समय उसका चचेरा भाई फिरोज उसके पास था। अतः अमीरों और सरदारों ने उसे सिंहासन पर बैठने का अनुरोध किया। एकांत प्रिय और धार्मिक प्रवृत्ति के कारण वह सुल्तान के पद को प्राप्त करना नहीं चाहता था, परंतु अमीरों और उलेमाओं के दबाव के कारण उसने सुल्तान बनना स्वीकार कर लिया। 22 मार्च 1351 को थट्टा के निकट शाही खेमे में उसका राज्याभिषेक हुआ। दिल्ली लौटने पर सुल्तान के रूप में स्वागत करते हुए सभी वर्गों ने उसे अपना समर्थन दिया। इस प्रकार सुल्तान Firoz Shah Tughlaq ने शांति और सहयोग को अपनाकर अपना शासनकाल आरंभ किया। Firoz Shah Tughlaq का शासनकाल 37 वर्षों तक रहा, जिसमें अनेक दोषों के होते हुए उसका शासन आंतरिक दृष्टि से सफलता और संपन्नता का रहा। अब चर्चा करते हैं सुल्तान Firoz Shah Tughlaq के आंतरिक सुधार कार्यों के बारे में। सुल्तान Firoz Shah Tughlaq एक शांति प्रिय शासक था। जिस समय वह गद्दी पर बैठा, उस समय मोहम्मद तुगलक की उदार दानशीलता, विफल योजनाओं तथा निरंतर होने वाले विद्रोहों के कारण राजकोष बिल्कुल रिक्त हो चुका था। इसलिए Firoz Shah Tughlaq ने साम्राज्य विस्तार की अपेक्षा प्रशासनिक सुव्यवस्था की ओर ध्यान दिया। शासन सत्ता को सुव्यवस्थित बनाने के लिए उसने अनेक प्रशासनिक और आंतरिक सुधार लागू किए। अब चर्चा करते हैं Firoz Shah Tughlaq के द्वारा किए गए राजस्व व्यवस्था में सुधार के बारे में।
फिरोज तुगलक ने जब शासन भार संभाला, उस समय राज्य की आर्थिक दशा दयनीय थी। साम्राज्य को स्थायित्व प्रदान करने के लिए फिरोज तुगलक को अर्थव्यवस्था को सुधारना अत्यधिक आवश्यक था। राजस्व के क्षेत्र में उसने कई सुधार कार्य किए। सर्वप्रथम फिरोज ने स्वर्गीय सुल्तान द्वारा लगाए गए तकाबी ऋण को रद्द कर दिया। उसने पदाधिकारियों के वेतन बढ़ाए। राजस्व विभाग के पदाधिकारी, प्रांतीय सूबेदार जब सुल्तान के दरबार में अपने इलाकों के आय व्यय का हिसाब देने आते थे तो उन पर अनुचित दबाव डाला जाता था। फिरोज ने इस घृणित प्रथा को समाप्त कर दिया। राजस्व के क्षेत्र में फिरोज तुगलक का महत्वपूर्ण कार्य सरकारी आय का अनुमानित विवरण तैयार करवाना था। यह कार्य अनुभवी राजस्व पदाधिकारी ख्वाजा हिसामुद्दीन को सौंपा गया। उसने प्रांतों का दौरा करके राजस्व अभिलेखों का निरीक्षण किया तथा छह वर्षों के कठिन परिश्रम के बाद राज्य की खालसा भूमि का राजस्व छह करोड़ पचासी लाख टंका निर्धारित किया। राजस्व विभाग से भ्रष्टाचार समाप्त करने के लिए राजस्व कर्मचारियों के वेतन में वृद्धि की गई। उनके कार्य के बदले में जागीर दी गई। उन्हें या जागीरदारों को यातनाएं देकर ठीक हिसाब लेने की प्रथा को समाप्त कर दिया गया। इसके अलावा सुल्तान को भेंट देने की प्रथा को भी समाप्त किया गया। सुल्तान ने 24 कष्टप्रद करों को समाप्त कर दिया। कुरान के अनुसार केवल चार कर लगाए गए: खराज, खम्स, जजिया और जकात। खराज भूमि कर था। खम्स युद्ध में प्राप्त लूट के माल में राज्य का हिस्सा था। अलाउद्दीन तथा मोहम्मद तुगलक लूट के धन का चार बटे पांचवा हिस्सा खुद रख लेते थे और केवल एक बटे पांचवा हिस्सा सेना के लिए छोड़ते थे। लेकिन फिरोज तुगलक ने युद्ध में प्राप्त लूट के माल का एक बटे पांचवा भाग लेकर चार बटे पांचवा भाग सैनिकों के लिए छोड़ा। जजिया हिंदुओं पर लगाया जाने वाला धार्मिक कर था। पहले किसी भी सुल्तान ने ब्राह्मणों पर कर नहीं लगाया था। फिरोज तुगलक पहला सुल्तान था जिसने ब्राह्मणों सहित सभी हिंदुओं पर कर लगाया। उसने विभिन्न आंतरिक व्यापारिक करों को भी समाप्त कर दिया। इससे वस्तुओं के मूल्यों में भी कमी हुई तथा व्यापार वाणिज्य को प्रोत्साहन मिला। फिरोज तुगलक ने दिल्ली के आसपास फलों के 1200 बाग लगाए, जिनसे एक लाख अस्सी हजार टंका वार्षिक आय होती थी।
इस प्रकार राजस्व व्यवस्था में सुधार से राज्य की आय में वृद्धि हुई, कृषि का विस्तार हुआ, व्यापार वाणिज्य के विकास को प्रोत्साहन मिला, जन सामान्य की आर्थिक दशा में सुधार हुआ, वस्तुओं के मूल्यों में कमी हुई। परंतु फिरोज तुगलक द्वारा लागू राजस्व व्यवस्था में कुछ दोष भी थे। उसके सुधारों का पहला दोष यह था कि उसने भूमि को ठेके पर देने का विस्तार किया। इससे भूमि को ठेके पर लेने वाले ठेकेदार किसानों से अधिकाधिक धन वसूलते थे। दूसरा दोष यह था कि फिरोज ने सेनापतियों, सैनिकों तथा असैनिक पदाधिकारियों को भी जागीरों के रूप में वेतन देने का नियम बना दिया। इससे जागीरदार प्रथा का विकास हुआ। इस प्रथा ने दिल्ली सल्तनत के विखंडन में महत्वपूर्ण योगदान दिया। तीसरा, उसने जजिया के विस्तार में वृद्धि की और उसे अधिक कठोरतापूर्वक वसूल किया। उसने सल्तनत के इतिहास में पहली बार ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया। अब चर्चा करते हैं फिरोज तुगलक के सिंचाई व्यवस्था में सुधार किए गए कार्यों के बारे में। कृषि को प्रोत्साहन देने के लिए सुल्तान ने सिंचाई व्यवस्था को उन्नत बनाने का प्रयास किया। इस उद्देश्य से उसने पांच बड़ी नहरों का निर्माण करवाया, 150 कुएं खुदवाए तथा फरिश्ता के अनुसार 30 बांधों का भी निर्माण करवाया। सबसे बड़ी नहर द्वारा यमुना का पानी हिसार तक पहुंचता था। दूसरी छियानवे मील लंबी नहर सतलज से घाघरा तक जाती थी। तीसरी नहर मंडवी तथा सिरमौर की पहाड़ियों से हांसी तक बनाई गई थी। चौथी घग्गर के नव स्थापित नगर फिरोजाबाद और पांचवी यमुना से फिरोजाबाद तक पहुंचती थी। इन नहरों के निर्माण के परिणाम स्वरूप कृषि योग्य भूमि का विस्तार हुआ, व्यापारिक सुविधाएं बढ़ी तथा सिंचाई कर के रूप में राज्य की आय में वृद्धि हुई। Firoz Shah Tughlaq ने सार्वजनिक निर्माण कार्यों में भी अत्यधिक रुचि दिखाई थी। उसने फिरोजाबाद, दिल्ली में कोटला फिरोज शाह, फतेहाबाद, हिसार, बदायूं के निकट जौनपुर और फिरोजपुर जैसे अनेक महत्वपूर्ण नगरों की स्थापना की। इनके अतिरिक्त उसने अनेक मस्जिदों, मदरसों, महलों, सरायों, अस्पतालों, मकबरों आदि का निर्माण करवाया। अपने पूर्ववर्ती शासकों द्वारा बनाए गए भवनों की मरम्मत भी उसने करवाई। उसे प्राचीन स्मारकों की सुरक्षा में भी रुचि थी। उसने अशोक के दो स्तंभों को भी दिल्ली मंगवाया।
इनमें से एक खिजराबाद से दूसरा मेरठ के निकट से लाया गया। फिरोज तुगलक अपने जन कल्याणकारी कार्यों के लिए अधिक प्रसिद्ध रहा। जन कल्याणकारी योजना में उसका एक महत्वपूर्ण कार्य रोजगार दफ्तर खोलना था। इस दफ्तर में बेरोजगार लोगों का लेखा जोखा रखा जाता था तथा उन्हें योग्यतानुसार रोजगार उपलब्ध कराया जाता था। उसने दीवान एक खैरात नामक एक दान विभाग की भी स्थापना की। यह विभाग निर्धन मुस्लिम लड़कियों के विवाह के लिए तथा विधवाओं और अनाथों को आर्थिक सहायता प्रदान करता था। सुल्तान ने दार उल शफा नामक एक खैराती अस्पताल की भी स्थापना की, जिसमें कुशल और योग्य हकीमों की नियुक्ति की गई। इस अस्पताल में रोगियों के लिए निःशुल्क औषधि तथा भोजन की व्यवस्था थी। फिरोज तुगलक की शिक्षा के विकास में भी विशेष रुचि थी। उसने अनेक विद्यालयों, मठों और पाठशालाओं की स्थापना की तथा उसमें विद्वान लोगों की नियुक्ति की गई। शिक्षण संस्थानों को राज्य की ओर से अनुदान तथा योग्य विद्यार्थियों को वजीफा देने की व्यवस्था की। सुल्तान को स्वयं इतिहास और इस्लामिक ज्ञान में रुचि थी। बर्नी तथा शमसी सिराज अफीफ दोनों ने उसी के संरक्षण में अपने ऐतिहासिक ग्रंथ लिखे। वह स्वयं भी एक अच्छा लेखक था। उसने अपनी आत्मकथा फतुहाते ए फिरोज शाही स्वयं लिखी। फारसी साहित्य को सुल्तान के राज्याश्रय से प्रोत्साहन मिला और धर्म तथा कानून के अनेक ग्रंथ लिखे गए। Firoz Shah Tughlaq ने न्याय व्यवस्था में भी सुधार किए थे। फिरोज तुगलक की न्याय व्यवस्था का आधार इस्लामिक कानून थे। राजधानी में एक मुख्य काजी तथा प्रांतों और महत्वपूर्ण नगरों में अनेक अधीनस्थ काजी न्याय का कार्य करते थे। स्वयं सुल्तान भी न्याय का कार्य करता था। वह कठोर दंड नहीं देता था। उसने मोहम्मद तुगलक के समय में सच्चाई को जानने के लिए व्यक्तियों को जो यातनाएं दी जाती थी उन्हें समाप्त कर दिया। अब चर्चा करते हैं Firoz Shah Tughlaq द्वारा किए गए सैन्य संगठन से संबंधित कार्य। फिरोज तुगलक स्वयं एक कुशल सेनानायक नहीं था, अतः उसने सैन्य संगठन की ओर ध्यान नहीं दिया। फिरोज तुगलक का सैन्य संगठन दुर्बल और अनेक दोषों से परिपूर्ण था। उसने सेना का संगठन सामंती आधार पर किया। केंद्र के पास अपनी विशाल अस्थायी सेना नहीं थी। उसने सैन्य अधिकारियों और सैनिकों को नकद वेतन देने के स्थान पर जागीरें देना प्रारंभ कर दिया। इससे सैनिक विभाग में भ्रष्टाचार और अव्यवस्था बढ़ गई। भ्रष्टाचार रोकने का सुल्तान ने कोई प्रयास नहीं किया। सुल्तान ने पदों को वंशानुगत बना दिया। सैनिकों के बूढ़े हो जाने पर उनके पुत्र, दामाद अथवा गुलाम उनके उत्तराधिकारी बन सकते थे।
इस प्रकार अब सैनिकों के वंशज सैनिक न रहकर पेंशनधारी हो गए थे, जिन्हें निर्धारित गांवों से भू राजस्व की प्राप्ति होती थी। इससे सेना में अयोग्य और अकुशल सैनिकों की भरमार हो गई। इन दोषों के परिणाम स्वरूप सैनिक संगठन दुर्बल हो गया और सल्तनत के पतन का कारण बना। और अब चर्चा करते हैं Firoz Shah Tughlaq द्वारा दासों के संरक्षण पर किए गए कार्य के बारे में। फिरोज तुगलक को दासों का बहुत शौक था। उसके पास दासों की संख्या एक लाख अस्सी हजार तक पहुंच गई थी। उन्हें वेतन दिया जाता था, कभी-कभी जागीरें भी मिलती थी। उनकी देखभाल के लिए एक पृथक विभाग और एक पृथक अधिकारी की नियुक्ति की गई थी। दासों की शिक्षा का पूर्ण ध्यान रखा जाता था। सभी सरदारों और सूबेदारों को यह आदेश दिए गए थे कि वे अपने दासों से पुत्रवत व्यवहार करें। फिरोज का यह शौक राज्य के लिए हानिकारक सिद्ध हुआ। इससे शाही व्यय में अनावश्यक वृद्धि हुई और बाद में इन दासों ने राजनीति में हस्तक्षेप किया, जो तुगलक वंश के पतन के लिए उत्तरदायी हुआ। निष्कर्ष के तौर पर हम कह सकते हैं कि जिस समय Firoz Shah Tughlaq सुल्तान बना, उस समय सल्तनत में चारों ओर अशांति और अराजकता का वातावरण था। साम्राज्य की आर्थिक स्थिति डवाडोल थी और प्रांतीय सूबेदार अपनी अपनी स्वतंत्रता के लिए प्रयत्नशील थे। मोहम्मद बिन तुगलक की योजनाएं साम्राज्य के लिए अत्यधिक विनाशकारी सिद्ध हुई थी। फिरोज तुगलक ने सूझबूझ से कार्य लेते हुए सर्वप्रथम राज्य की अर्थव्यवस्था को संभालने का प्रयास किया। कृषि के विकास के लिए राज्य की ओर से विशेष प्रयास किए गए। शिक्षा तथा साहित्य के विकास को प्रोत्साहन दिया गया। अनेक नए नगरों को बसाया गया तथा सुंदर भवनों का निर्माण करवाया गया। परंतु फिरोज तुगलक ना तो कुशल प्रशासक था और ना ही विजेता। उसने ना तो सेना को मजबूत बनाने का प्रयास किया और ना ही प्रशासन में फैले भ्रष्टाचार को समाप्त ही कर सका। जागीरदारी प्रथा का विस्तार करके उसने सल्तनत के पतन का रास्ता तैयार कर दिया। उसने धार्मिक दृष्टि से असहनशीलता की नीति का अनुसरण किया। फिरोज तुगलक ने तेरह सौ इक्यावन ईस्वी से तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी तक सैंतीस वर्षों तक शासन किया। बीस सितंबर तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में लगभग अस्सी वर्ष की आयु में फिरोज तुगलक की मृत्यु हो गई। आज के lecture में बस इतना ही। मुझे विश्वास है आप सभी अपने घरों में खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। अगले क्लास में फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।